यूहन्ना की पहली, दूसरी और तीसरी पत्री। यूहन्ना की पहली पत्री का लेखक अज्ञात है, लेकिन यूहन्ना की दूसरी और तीसरी पत्री को जिसने लिखा उसे प्राचीन कहा जाता था। लेकिन इन तीनों पत्रियों की भाषा और शैली एक दूसरे से और यूहन्ना के सुसमाचार से मेल खाती है। इस कारण अधिकांश लोगों का यह मानना है कि इन सबको उस चेले द्वारा लिखा गया जिससे यीशु प्रेम रखता था। हो सकता है कि वो बारह प्रेरितों में से एक जब्दी का पुत्र यूहन्ना हो, या हो सकता है कि वो यीशु के आरंभिक चेलों में से एक कोई और यूहन्ना हो जिसे यूहन्ना प्राचीन के नाम से जाना जाता था। ये चाहे कोई सा भी यूहन्ना हो, परंतु अब वो अपनी वृद्धावस्था में था और प्राचीन इफिसुस नगर में गृह कलीसियाओं के समुदायों की देखभाल कर रहा था। अब सुसमाचार से और इन पत्रियों से मिले प्रमाणों से ऐसे लगता है कि इन समुदायों में अधिकतर यीशु के यहूदी अनुयायी ही थे और ये कि वे हाल ही में एक संकट से गुजरे थे जिसने यूहन्ना को प्रेरित किया कि वो ये पत्रियाँ लिखे। वो बताता है कि कुछ लोग इन कलीसियाओं को छोड़कर चले गए हैं। ये लोग अब यीशु को इसराइल का मसीहा या परमेश्वर का पुत्र नहीं मानते हैं और वे उन लोगों के बीच बैरभाव उत्पन्न कर रहे हैं जो कलीसियाओं के प्रति विश्वास योग्य बने हुए थे। वास्तव में यूहन्ना की दूसरी और तीसरी पत्रियों ने स्पष्ट रूप से इस समस्या को संबोधित किया। यूहन्ना की दूसरी पत्री एक विशेष गृह कलीसिया को दी गई एक चेतावनी है। वहाँ ऐसे लोग हैं जो यीशु का इनकार करते हैं और यूहन्ना उन्हें भरमाने वाले कहता है और वे शायद अपने को सही ठहराने और सहायता पाने के लिए आएँगे, पर इस कलीसियाई समुदाय को उनकी कोई सहायता नहीं करनी है। यूहन्ना की तीसरी पत्री वास्तव में इन गृह कलीसियाओं के एक सदस्य को लिखी गई थी जिसका नाम गयुस था, और प्राचीन उससे कहता है कि वो उन सच्चे मिशनरियों का स्वागत करे जो जल्द ही पहुँचने वाले हैं। उसे उन्हें ऐसा करने को इसलिए कहना पड़ा क्योंकि उस कलीसियाई समुदाय का अगुआ दियुत्रिफेस मूर्खता के काम कर रहा था और हर ऐसे व्यक्ति को ग्रहण नहीं कर रहा था जिसका संबंध प्राचीन यूहन्ना से था। इसलिए ये पत्रियाँ हमें उस तनाव और विवाद की झलक प्रदान करती हैं जिसका सामना यूहन्ना ने इन कलीसियाओं में किया था। और यूहन्ना की पहली पत्री क्षति की रोकथाम के रूप में इन सब बातों के प्रत्युत्तर में लिखी गई थी। प्राचीन उन लोगों को जो अब भी मसीहा यीशु पर विश्वास करते हैं आश्वस्त करता है कि जब वे सत्य को थामे रहते हैं तो परमेश्वर उनके साथ है। ये सारी बातें हमें यूहन्ना की पहली पत्री की विशिष्टता को समझने में मदद करती हैं, जो वास्तव में पत्री नहीं है। ये इन कलीसियाओं को भेजे गए एक काव्य उपदेश की तरह अधिक है। यूहन्ना कहता है कि वो कोई नई जानकारी नहीं दे रहा है। वास्तव में यूहन्ना की पहली पत्री के अधिकतर मुख्य विचार और शब्द यूहन्ना के सुसमाचार की पुस्तक में दी गई यीशु की शिक्षाओं से ही है। इसीलिए यूहन्ना का उद्देश्य इन मसीहियों को ये याद दिलाना और समझाना था कि वे उन बातों के प्रति सच्चे बने रहें जिन पर विश्वास करने का वे दावा करते हैं। यूहन्ना के उपदेश की काव्यात्मक शैली सच में बहुत अच्छी है। वो अपने विचारों को रेखाकार या तार्किक रूप में नहीं बढ़ाता, बल्कि वो बातचीत की एक प्राचीन और प्रचलित तकनीक का उपयोग करता है जिसे विस्तारण कहते हैं। यूहन्ना के पास जीवन और सत्य और प्रेम के बारे में कुछ मुख्य विचार हैं जिन्हें वो बताना चाहता है, और बार-बार वो इन विचारों के इर्द-गिर्द घूमता है और हर बार वो उन्हें थोड़े अलग दृष्टिकोण या महत्व के साथ प्रस्तुत करता है। वो बहुत सी अतिशयोक्तियों का इस्तेमाल करता है। वो ज्योति और अंधकार, प्रेम और घृणा, भलाई और बुराई के साधारण रूपकों के साथ बड़ी विपरीतताओं का प्रयोग करता है। लेकिन यूहन्ना की पहली पत्री की सादगी से आप भ्रमित न हो जाएं। इस पुस्तक में बड़े गहरे अर्थ पाए जाते हैं। यूहन्ना की पहली पत्री में एक स्पष्ट परिचय है और बाद में एक स्पष्ट उपसंहार है, और इन दोनों के बीच में आए उपदेश का प्रवाह चक्र किसी भी प्रकार की कठोर साहित्यिक रूपरेखा का पालन नहीं करता। लेकिन ऐसा लगता है कि दो बड़े खंड है और प्रत्येक में एक परिचयात्मक वाक्यांश है और यही संदेश है, और फिर प्रत्येक के बाद इस विषय में रूपकों को दोहराया जाता है कि परमेश्वर कैसा है, पहला ज्योति और फिर कैसे परमेश्वर प्रेम है, और इन दोनों भागों के सब विचार इन दो मूल विचारों से बाहर निकलते हैं और वापस उनमें लौट जाते हैं। इस प्रकार परिचय यूहन्ना रचित सुसमाचार की प्रस्तावना से बहुत मिलता जुलता है। इसमें उत्पत्ति अध्याय एक और नीति वचन अध्याय आठ की प्रतिध्वनियां हैं। यूहन्ना जीवन के उस वचन की बात करता है जो आदि से परमेश्वर के साथ था। यूहन्ना के अनुसार शब्द परमेश्वर पिता और पुत्र दोनों को दर्शाता है जो इस जगत में जीवन लाने के लिए आया, और इसीलिए जिन्होंने उस पुत्र को देखा और सुना और स्पर्श किया उन्हें हम कहा गया है। यूहन्ना अपना और उन प्रेरितों का उल्लेख कर रहा है जो यीशु के आंखों देखे गवाह थे। इसीलिए अब हमारे पास तुम्हारे लिए जो यीशु के अनुयायियों की अगली पीढ़ी हो एक संदेश है। इसीलिए जब प्रेरित दूसरों को जीवन का वचन सुनाते हैं तो ये अन्य लोग भी प्रेरितों के द्वारा पिता और पुत्र की संगति में लाए जाते हैं। यहाँ संगति शब्द यूनानी के कोइनोनिया शब्द से आया है, जिसका अर्थ है सहभागिता या साझा करना। जब लोग प्रेरितों के द्वारा यीशु का सुसमाचार सुनते हैं तो वो सुसमाचार उन्हें स्वयं यीशु के साथ सच्चे संबंध में और परमेश्वर के अपने प्रेम और जीवन की सच्ची सहभागिता में लेकर आता है। अब यह आगे बढ़कर ठीक पहले मुख्य खंड में आ जाता है। संदेश ये है, परमेश्वर ज्योति है। प्रेरितों का संदेश ये है कि यीशु में प्रकट हुआ परमेश्वर ज्योति है, और इसीलिए यदि लोग परमेश्वर के अपने जीवन में यीशु के द्वारा सहभागी होना चाहते हैं तो उन्हें लगातार ज्योति में चलना होगा। यह सचमुच एक अच्छा रूपक है, लेकिन इसका अर्थ क्या है? यूहन्ना के लिए इसका अर्थ है कि यीशु की आज्ञाओं का पालन करना, और यह कठिन है। और जब आप असफल रहते हैं तो यीशु की बलिदानी मृत्यु आपके पापों को ढांप लेती हैं और तब एक बार फिर आपको खड़े होकर यीशु की आज्ञाओं का पालन करने के लिए बुलाया जाता है। लेकिन उसकी कौन सी शिक्षा का? यूहन्ना कलीसियाओं को यीशु की वो पुरानी नई आज्ञा याद दिलाता है जो अंतिम भोज के समय चेलों को दी गई थी कि वे एक दूसरे से वैसा ही प्रेम रखें जैसा उसने उनसे रखा था। ऐसा करना ज्योति में चलना है। यदि परमेश्वर की ज्योति अब यीशु के द्वारा चमक रही है तो इसका अर्थ है कि संसार का अंधेरा मिट रहा है। इसका अर्थ ये भी है कि परमेश्वर की संतान ने अब उस पाप और बुराई और मृत्यु पर विजय पा ली है जो संसार में राज्य करती है। और ये बात यूहन्ना को प्रेरित करती है कि कलीसियाओं को इस बात की चुनौती दे कि वे संसार से प्रेम ना करें, क्योंकि संसार मिटता जा रहा है। यहाँ वो विशेष रूप से अहंकार और लैंगिक भ्रष्टता की बात कर रहा है। ऐसा संभव है कि ये समस्याएँ उस विवाद से संबंधित हों जो कलीसियाओं में चल रहा था। यह बात यूहन्ना को प्रेरित करती है कि वो कलीसियाओं को इन लोगों से सावधान रहने को कहे जिन्होंने समुदायों को छोड़ दिया है और यीशु के मसीहा होने का इनकार किया है। यूहन्ना ऐसे लोगों को मसीह विरोधी और भरमाने वाले कहता है, लेकिन उसे पूरा विश्वास है कि जो लोग अब भी यीशु के विषय में सत्य को जानते हैं वे वास्तव में परमेश्वर की सच्ची संतान है और पिता उनसे प्रेम करता है। और जब वे धार्मिकता के कार्य करते हैं और एक दूसरे से प्रेम रखते हैं तो वे ये प्रकट करते हैं कि वे परमेश्वर के परिवार का हिस्सा हैं, उन भरमाने वालों के समान नहीं जो फूट डालकर क्रोध और कलह उत्पन्न करते हैं। और फिर यह हमें उपदेश के दूसरे मुख्य खंड में ले जाता है। यूहन्ना कहता है कि प्रेरितों का संदेश यही है कि परमेश्वर प्रेम है। यूहन्ना कहता है कि इसी कारण परमेश्वर की संतान को एक दूसरे से प्रेम करना और घृणा से दूर रहना चाहिए और उत्पत्ति अध्याय चार के कैन के समान नहीं बनना चाहिए। उसकी घृणा ने उससे अपने ही भाई की हत्या करवा दी। लेकिन मसीहियों के लिए प्रेम की परिभाषा अपना जीवन दूसरों की भलाई के लिए दे देना है। यीशु ने भी ऐसा ही किया है। और जब परमेश्वर की संतान अपने लिए उस प्रेम पर भरोसा करती है तो वो उन्हें बदल देता है। और इसलिए यूहन्ना एक बार फिर भरमाने वालों से सावधान रहने को कहता है। इस बार वो उन्हें झूठे भविष्यवक्ता कहता है। जब वे यीशु के मसीहा होने का इनकार करते हैं तो वे परमेश्वर की ओर से बोलने का दावा करते हैं। लेकिन यूहन्ना आत्माओं को परखने को कहता है। यूहन्ना कहता है कि यदि कोई परमेश्वर की ओर से बोलने का दावा करता है लेकिन परमेश्वर के क्रूसित पुत्र के रूप में यीशु पर ध्यान नहीं देता तो वो परमेश्वर की ओर से बात नहीं करता। परमेश्वर की सच्ची संतान अपना पूरा जीवन क्रूस पर चढ़े और जी उठे यीशु पर केंद्रित रखेगी, क्योंकि हम वही परमेश्वर के सच्चे हृदय को प्रकट होते हुए देखते हैं। क्रूस पर हम देखते हैं कि परमेश्वर संपूर्ण रूप से अपने आप को देने वाला प्रेम है और यही प्रेम यीशु के अनुयायियों को विवश करता है कि वे भी दूसरों से इसी प्रकार प्रेम रखें। और जब लोग प्रेम के इस परमेश्वर से मिलते हैं तो वह भय और चिंता को हमेशा के लिए दूर कर देता है। यह उसी का भाग है जो यूहन्ना संसार पर जय पाने के विषय में कहता है। जब आप महसूस करते हैं कि परमेश्वर आपसे इतना प्रेम करता है कि आपके बड़े-बड़े दोषों और असफलताओं के बावजूद वो आपको बहुत चाहता है, तो वही प्रेम आपके संपूर्ण जीवन का आधार बन जाता है। यही वो प्रेम है जो क्रूसित यीशु पर विश्वास करने के द्वारा आता है। ये यीशु के विषय में पवित्र आत्मा द्वारा दी गई परमेश्वर की गवाही पर विश्वास करने से आता है और ये यीशु के विषय में प्रेरितों द्वारा दिए गए सुसमाचार पर विश्वास करना है। और जब परमेश्वर का प्रेम आपको थाम लेता है तो यह अनंत जीवन का द्वार खोल देता है। यह परमेश्वर की उपस्थिति और जीवन और प्रेम से भरा जीवन है और ये अब से शुरू होकर अनंत काल तक बना रहेगा। ये बात यूहन्ना को अपने उपदेश के समापन की ओर ले जाती है। वो कहता है, हम ये भी जानते हैं कि परमेश्वर का पुत्र आ गया है और उसने हमें समझ दी है कि हम उस सच्चे को पहचानें और हम उसमें जो सत्य है, अर्थात उसके पुत्र यीशु मसीह में रहते हैं। सच्चा परमेश्वर और अनंत जीवन यही है। अब यदि इस वाक्य को सुनकर आपका सिर चकराने लगा हो और आप सोच में पड़ गए हो तो जरा रुको। वो कौन है जो सच्चा है? वो कौन है जो सच्चा जीवन देता है? क्या वो यीशु है या क्या वो परमेश्वर है? और यूहन्ना का उत्तर निस्संदेह हाँ है। यूहन्ना यीशु के अलावा किसी और परमेश्वर को नहीं जानता। और जब उसकी तथा अन्य प्रेरितों की भेंट यीशु से हुई तो उन्होंने ऐसे परमेश्वर को पाया जो हमसे इतना प्रेम करता है कि उसने हमारी असफलताओं के बावजूद हमसे दूर न रहने का निर्णय लिया। और यह परमेश्वर इतना अद्भुत है, इतना अनपेक्षित है कि यूहन्ना के अंतिम शब्द हमसे मूरतों से दूर रहने को कहते हैं, जिसका अर्थ है कि हम उस अद्भुत परमेश्वर को अपने स्वरूप में बनाने की किसी भी परीक्षा से बचे रहें। यीशु को जानना उस रचनात्मक जीवन देने वाले और दूसरों पर केंद्रित प्रेम के परमेश्वर को जानना है। यूहन्ना कहता है कि यही एकमात्र सच्चा परमेश्वर है और और यूहन्ना की पत्रियाँ इसी विषय में हैं।